हे दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं PS5 के गेम्स के प्राइस इंक्रीज के बारे में। तो without wasting any time let's get started. तो दोस्तों PS4 के जो नए गेम्स होते थे जब वो रिलीज़ होते थे तो उनका मैक्स प्राइस जो था वो सिक्सटी डॉलर्स था यूएस में। और जब ये प्राइस सेट किया गया था कि सिक्सटी डॉलर्स होगा जो मैक्स प्राइस है पी एस फोर के गेम्स का, तो उसके हिसाब से इंडिया में जो प्राइस सेट किया गया था वो था rupees three thousand nine hundred ninety nine, यानी कि आप फोर थाउजेंड मान सकते हैं। तो जो भी नए P S four games release होते थे उन लोग का मैक्स जो प्राइस था वो था rupees three thousand nine hundred ninety nine. और ये जब कन्वर्जन सेट किया गया था इंडिया में सिक्सटी डॉलर से फोर थाउजेंड करके, उस टाइम जो है वन डॉलर का वैल्यू इंडियन रुपीस में सेवेंटी रुपीस से कम था। लेकिन अब जो इंडियन रुपीस में सिक्सटी डॉलर्स का वैल्यू है वो रुपीस फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड से ज़्यादा है। लेकिन ये तो है कि कन्वर्जन के हिसाब से सिक्सटी डॉलर्स जो है वो फोर थाउजेंड से ऊपर जा सकता है। लेकिन इसके अलावा भी सोनी ने रिवील किया है कि उसके जो गेम्स के प्राइस होंगे वो पहले मैक्स सिक्सटी डॉलर्स थे, लेकिन अब जो है वो मैक्स सेवेंटी डॉलर्स हो जाएंगे। तो यहाँ पे इंडिया का प्राइस एकदम एग्जैक्टली रिवील नहीं किया गया है, लेकिन यहाँ पे गेम्स का प्राइस जो है उन्होंने टेन डॉलर्स इंक्रीज किया है जो मैक्स प्राइस है। और यहाँ पे इंडिया में अगर हम देखें तो सेवेंटी डॉलर्स जो है पहले सिक्सटी डॉलर्स थे, अब सेवेंटी डॉलर्स जो हो जाएंगे तो वो फाइव थाउजेंड से भी ऊपर है। तो यहाँ पे जो गेम्स का प्राइस है पी एस फाइव का वो वन थाउजेंड रुपीज़ से भी ज़्यादा बढ़ सकता है। हालांकि सभी गेम्स के प्राइस इतने नहीं होंगे, जैसे कि स्पाइडरमैन माइल्स मोरालेस जो है उसका प्राइस जो है फिफ्टी डॉलर्स रखा गया है। लेकिन हम ये भी नहीं भूल सकते कि स्पाइडरमैन माइल्स मोरालेस जो है वो स्पाइडरमैन जो ओरिजिनल पी एस फोर का गेम था उससे उसमें कम गेम प्ले टाइम है, वो उतना लंबा गेम नहीं है। तो इंडिया में भी एग्जैक्ट कितना प्राइस बढ़ेगा पी एस फाइव के गेम्स का हम कह नहीं सकते, लेकिन यहाँ पे बढ़ेगा ये तो पक्का ही है। तो आपको क्या लगता है इस पी एस फाइव गेम्स के प्राइस इंक्रीज के बारे में कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि प्राइस बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा वो सब। तो इस वीडियो में बस इतना ही था। Thanks for watching, keep watching Techno Vaibhav.